आप सभी को श्री कृष्ण जन्माष्टमी की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज हम कृष्ण जी का भोग लगाने के लिए तीन तरीके की panjiri और एक तरीके के लड्डू तैयार करेंगे। तो चलिए एक एक करके रेसिपी शुरू करते हैं। तो hello friends, welcome to food junction by Neha. आइए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। तो इस रेसिपी के लिए सबसे पहले हम गैस पर एक पैन रख लेंगे और इसमें ऐड करेंगे दूध। तो यहाँ मैं तीन कटोरी दूध का यूज़ कर रही हूँ। क्वांटिटी में ये आधा लीटर दूध है। यहाँ मैं नॉन स्टिक पैन का यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मैंने इसमें डायरेक्ट दूध डाल दिया है। अगर आप लोहे या स्टील की भगोने या कढ़ाई का यूज़ करें तो उसमें आधा कटोरी पानी डालकर फिर दूध को डालें, इससे दूध आपका जलेगा नहीं। इस दूध को हमें पकाते रहना है जब तक ये दूध एक कप ना रह जाए। तो इस दूध को हमें लगातार चलाते रहना है ताकि ये दूध जो है तली में ना लगे। और इसे साइडों में से इस तरीके से मलाई छुटाते रहेंगे और इस दूध में ही ऐड करते रहेंगे ताकि जो हमारा दूध बचे वो एकदम रबड़ीदार बचे। चलिए जब तक दूध पक रहा है तब तक अपने नेक्स्ट स्टेप पर चलते हैं। तो दूसरा इंग्रेडिएंट है हमारा पनीर। तो यहाँ मैंने एक कटोरी पनीर लिया है, ये घर का ही निकला हुआ पनीर है। तो हम इसको मैश कर लेंगे। आप चाहें तो बाज़ार का पनीर भी ले सकते हैं, पर उसको कद्दूकस करके यूज़ करिएगा। और अब हाथों की सहायता से इसको इस तरीके से मैश करेंगे कि इसमें कोई भी गुठली ना रहे। अगर पनीर अच्छे से मैश नहीं होगा तो लड्डू अच्छे बनकर तैयार नहीं होंगे। तो हथेली की सहायता से इसको प्लेट पर इस तरीके से रगड़िए और इसको एकदम सॉफ्ट कर लेंगे। ये इतना सॉफ्ट हो जाएगा कि इसमें से घी निकलना शुरू हो जाएगा। इसको एक सार कर लिया है और मैं आपको दिखाती हूँ, मेरे हाथ एकदम चिकने हो गए हैं। ये पनीर एकदम सॉफ्ट हो गया है और इसमें कोई भी लम्स नहीं है। इसको साइड रख देते हैं और इधर देखिए दूध में भी बहुत अच्छे से उबाल आ रहे हैं। इसको एक दो मिनट के लिए और पका लेते हैं। देखिए इस पे कितनी अच्छी मलाई भी आ रही है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक करें और अगर ना अच्छी लगे तो आप उसे डिसलाइक भी कर सकते हैं। देखिए अब दूध एक कप रह गया है और इसमें हम मिलाएंगे चीनी। तो यहाँ मैं पाँच चम्मच चीनी का यूज़ कर रही हूँ। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो देखिए चीनी इसमें ऐड कर दी है और अब इसको मिक्स कर लेते हैं। चीनी घुल जाएगी। चलिए अब इसमें मिलाते हैं मलाई, क्योंकि हम मलाई लड्डू बना रहे हैं, पर हमें ज़्यादा मलाई की ज़रूरत नहीं है। हम सिर्फ तीन चम्मच मलाई इसमें ऐड करेंगे। तो मलाई आप ताज़ी ही यूज़ करिएगा, सिर्फ एक से दो दिन पुरानी, उससे ज़्यादा पुरानी मलाई का यूज़ मत करिएगा, नहीं तो लड्डुओं में स्मेल आ जाएगी। तो यहाँ इस मलाई को भी इस दूध में अच्छे से मैश कर लेंगे।
साइडों में जो मलाई आ रही है उसे हम छुटाते रहेंगे, वरना ये कढ़ाई में जम जाएगी। लड्डुओं के टेस्ट को थोड़ा सा और एनहांस करने के लिए हम इसमें मिलाएंगे चुटकी भर इलायची पाउडर। ये छोटी इलायची का पाउडर है। और अब इसमें मिलाएंगे मैश करा हुआ पनीर। पनीर इसमें ध्यान से डालेंगे, वरना दूध की छींटें आपके हाथ पर भी आ सकती हैं। और अब इस पनीर को हम इस करछी की सहायता से मैश करते हुए इस पूरे दूध में अच्छे से मिला लेंगे। इसे हमें 10 मिनट लगातार चलाते रहना है ताकि पनीर दूध में अच्छे से घुल जाए, उसकी कोई भी गुठली ना रहे। पनीर की वजह से ये लड्डू इतने सॉफ्ट बनते हैं कि मुंह में डालते ही घुल जाते हैं और ये लड्डू सभी को बहुत पसंद आते हैं। कोई पहचान ही नहीं पाएगा कि आपने इन लड्डुओं को घर में बनाया है। एकदम मार्केट जैसा स्वाद देंगे। आगे आने वाले महीनों में इतने सारे फेस्टिवल भी आ रहे हैं, तो इन लड्डुओं से आप भगवान का भोग भी लगा सकते हैं, क्योंकि इसमें हमने किसी भी ऐसी चीज़ का यूज़ नहीं करा जिसे आप vrat में या भगवान के भोग में ना ले सकें। कल कृष्ण जन्माष्टमी है और इन लड्डुओं से आप कान्हा जी का भोग लगा सकते हैं। तो ये रेसिपी पूरी देखें और फिर इसको ज़रूर ट्राई करें। तो देखिए दूध कितना अच्छा सा पक रहा है और ये थोड़ा-थोड़ा गाढ़ा होना भी शुरू हो गया है। जितने अच्छे से हम इस दूध को पकाएंगे और ये गाढ़ा होगा, उतने ही परफेक्ट हमारे मलाई लड्डू बनकर तैयार होंगे। देखिए पहले से काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो गया है और हमें इसे इतना गाढ़ा करना है कि ये कढ़ाई छोड़ना शुरू कर दे। एकदम मावे की तरह कंसिस्टेंसी इसकी हो जाएगी। पर ध्यान रहे, इसे लगातार चलाते रहें वरना ये तली में से जल भी सकता है। यहाँ मावा बनना तैयार हो गया है, पर इसे अभी हमें एक से दो मिनट और चलाना है ताकि इसमें जो हल्की बहुत नमी है वो ना रहे। तो देखिए मावा तैयार है। गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसको 10 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे ताकि इसके हम लड्डू बना सकें। देखिए 15 मिनट हो गए हैं और ये मावा बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसे हाथ से हम इस तरीके से बुरबुरा लेंगे और थोड़ा सा एक सार कर लेंगे। चलिए इसके लड्डू बनाते हैं। तो थोड़ा सा पोर्शन हम इस तरीके से हाथ में लेंगे और इसको लड्डू का शेप देंगे। लड्डू हमें हल्के हाथ से ही बनाने हैं क्योंकि ये पनीर और दूध का मिक्सचर बहुत सॉफ्ट है। और इसको हल्का सा एक सार कर लेंगे ताकि जो लड्डू हैं वो एकदम चिकने चिकने परफेक्ट बने। तो देखिए लड्डू तैयार है। इसी तरीके से हम बाकी लड्डू भी तैयार कर लेते हैं। और ये ध्यान रखना है हमें इन्हें बहुत ज़्यादा प्रेशर से नहीं बनाना है, वरना ये लड्डू की शेप ना आकर ओवल शेप में बनेंगे। तो देखिए कितनी जल्दी से ये लड्डू बनकर तैयार हो रहे हैं।
तो यहाँ देखिए मिनटों में ये सारे ladoo बनकर तैयार हो गए हैं और अब इनको थोड़ा सा गार्निश करेंगे। तो गार्निशिंग के लिए मैंने यहाँ केसर ली है और इसमें हल्का सा पानी डाल लिया है ताकि इसमें येलो कलर आ जाए और इसको उंगली की सहायता से मैं सभी लड्डुओं के ऊपर लगा दूँगी ताकि ये ladoo देखने में थोड़े से और ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे। आप लोग केसर की जगह इस पर पीले रंग का फूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं और इस पर इस केसर को मैं इस तरीके से लगा दूँगी। देखिए वाइट कलर पर ये केसर कितना खिल के आ रहा है। तो देखिए सभी लड्डुओं पर हम केसर लगा देते हैं और इसको गार्निश करेंगे थोड़े से पिस्ते के साथ। आप चाहें तो किसी भी ड्राई फ्रूट के साथ इसको गार्निश कर सकते हैं और अगर नहीं करना चाहते तो ये ऐसे भी बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। तो है ना कितनी इजी मिठाई और एकदम जल्दी से बनने वाली मिठाई है। तो देखिए भगवान का भोग तैयार है लगाने के लिए। अब जब भी कुछ मीठा खाने का मन हो या कुछ झटपट बनाने का मन हो तो आप इन मलाई लड्डुओं की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं और बच्चे हों या बड़े, ये सभी को बहुत पसंद आते हैं। आप सभी को ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप मुझे मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं with the same ID food junction by Neha.
आज की सेकंड रेसिपी जो है nariyal pag.
आइए स्टार्ट करते हैं panjiri बनाना। इसके लिए हमें चाहिए गोला। तो ये नॉर्मल गोला है जो सूखा हुआ आता है, इसको हम घिस लेंगे। देखिए यहाँ मैंने डेढ़ गोले का यूज़ करा है और इसका हमें ब्राउन पार्ट भी अलग नहीं करना, इस पूरे गोले को हम घिस लेंगे। इसी गोले में हम ऐड कर देंगे बिल्कुल चौथाई चम्मच जायफल, जिसको मैंने इसमें घिस लिया है। बस चार से पाँच बार हमें इसे हल्का सा घिस लेना है। तो इसको साइड रख देते हैं। चलिए अब बाकी सामग्रियों को भून लेते हैं। तो यहाँ हमें चाहिए एक कटोरी खरबूजे की गिरी। हम इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट ऐसे यूज़ नहीं कर रहे हैं, बस खरबूजे की गिरी और थोड़ा सा बादाम यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम इन खरबूजों की गिरियों को भून लेंगे। आप देखेंगे खरबूजे की गिरी भुनने लगी है, ये चटक रही हैं, मतलब उछल रही हैं। तो इनको अलग कर लेते हैं। और अब इसी कढ़ाई में हम भून लेते हैं दो चम्मच पॉपी सीड, मतलब खसखस। इसका फ्लेवर panjiri में बहुत ही अच्छा आता है, तो हमें ज़्यादा इसके सीड्स नहीं लेने हैं, सिर्फ दो ही चम्मच खसखस लेनी है। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच बादाम।
करीब करीब आठ से दस बादाम हैं, जिनको थोड़ा मोटा मोटा कूट लिया है। इसको भून लेते हैं। ये panjiri बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। देखिए, ये भी बुन गए हैं, इन्हें हम अलग कर लेते हैं। तो इन सभी चीज़ों को एक बर्तन में अलग रखते रहेंगे। अब इसी कढ़ाई में हम ऐड कर लेंगे नारियल, जिसको हमने घिस लिया था। आप देखेंगे इस panjiri को बनाने में हमने बिल्कुल भी घी का यूज़ नहीं करा है और ना ही हम मावा यूज़ करेंगे। इसे हम बिना मावा और बिना घी के तैयार करेंगे। देखिए, नारियल को भी हमें भून लेना है। नारियल को हमें लगातार चलाते रहना है, वरना ये तली पे से जल सकता है। तो इसे जल्दी जल्दी हम चलाते रहेंगे और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। बहुत ही जल्दी ये panjiri बनकर तैयार हो जाती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और अगर नहीं अच्छी लगे तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। इस नारियल पाक को बनाना इतना आसान है कि कोई बिगनर भी इसे बनाकर तैयार कर सकता है। देखिए, तीन से चार मिनट में ये नारियल भुन गया है और ये थोड़ा सा ब्राउन हो गया है। चलिए इसको भी हम उसी परात में निकाल लेते हैं। आप जन्माष्टमी पर और किस किस तरह की panjiri बनाते हैं, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। देखिए, अब गैस पर फिर से एक कढ़ाई रख लेते हैं और इस panjiri को जमाने के लिए चाशनी बनाते हैं। तो चाशनी के लिए मैं दो कटोरी चीनी का यूज़ करूँगी। ये काला काला लौंग का टुकड़ा था, क्योंकि हम चीनी में लौंग डालकर रखते हैं। तो यहाँ देखिए, मैंने दो कप चीनी ले ली है और इसमें ऐड करेंगे हम पौना कप पानी। इसी कटोरी से नापकर हम पौन कप पानी डालेंगे। इसमें हमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है, क्योंकि चाशनी हमें थोड़ी गाढ़ी बनानी है। अगर चाशनी पतली हो जाएगी तो panjiri अच्छे से नहीं जमेगी। इसको चला लेंगे ताकि चीनी और पानी घुल जाए और इसे पाँच मिनट तक हम पका लेंगे। बहुत ज़्यादा पतली चाशनी नहीं होनी चाहिए। इसको अब हम एक बार चेक कर लेंगे कि चाशनी तैयार है या नहीं। तो आप इस तरीके से हाथ पर चाशनी ले लीजिए और देखिए इसमें तार बन पा रहा है, इसका मतलब हमारी चाशनी तैयार है। अगर तार नहीं बनेगा तो हमें इसे एक दो मिनट और चलाना पड़ेगा। तो यहाँ चाशनी तैयार है और इसमें हम भुनी हुई सारी सामग्रियों को मिला लेते हैं। और चाशनी में इन सभी चीज़ों को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सभी चीज़ों में चाशनी अच्छे से लग जाए और ये panjiri बहुत अच्छे से जम जाए। तो देखिए, इस तरीके से आप उठा के सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। चलिए, panjiri जमाने के लिए तैयार है। तो यहाँ हम एक थाली ले लेते हैं और इसमें घी लगा लेते हैं ताकि जब हम panjiri को निकालें इसमें से तो वो आसानी से थाली पे से निकल सके। और इसमें अब हम panjiri के मिक्सचर को डाल देते हैं।
चाशनी में मिलाने के बाद चीज़ों को हमें इसे बहुत जल्दी से जमाना पड़ेगा, वरना panjiri अच्छे से नहीं जमेगी। इसको अब हम स्पैचुला से इस तरीके से प्रेस कर देंगे ताकि ये इवनली स्प्रेड हो जाए और panjiri के पीसेस जो आए वो बिल्कुल इक्वल आए। इसके अलावा हम एक कटोरी लेंगे जिसका तला फ्लैट हो, उस पर घी लगाएँगे और उससे भी इस panjiri को एकसार कर सकते हैं। आप किसी भी तरीके से इस panjiri को एकसार कर लीजिए और दो से तीन घंटे के लिए हम इस panjiri को सेट होने के लिए रख देंगे ताकि जब हम इसके पीसेस काटें तो वो इजीली कट हो जाएँ। तो देखिए, तीन घंटे हो गए हैं और ये panjiri एकदम सेट हो गई है। चलिए इसके पीसेस कट कर लेते हैं। तो कितनी टेस्टी लग रही है और बहुत ही जल्दी ये panjiri बनकर तैयार हो गई है। तो मैं यहाँ स्क्वायर पीसेस कट कर रही हूँ, आप इसे किसी भी शेप के पीसेस में कट कर सकते हैं। और ये panjiri तैयार है भगवान का भोग लगाने के लिए। कितने कम ड्राई फ्रूट से सिर्फ गोले और खरबूजे की गिरी से हमने इस panjiri को बनाकर तैयार कर लिया है। वैसे तो आप चाहें तो इसमें मखाने, काजू और भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं, पर मैंने इसे सिर्फ इतने ही ड्राई फ्रूट से बनाकर तैयार करा है। देखिए कितनी आसानी से ये थाली पे से अलग हो गई है और कितने परफेक्ट पीस इसके आए हैं। तो लग रही है ना स्वादिष्ट। अब जब भी कोई vrat हो या त्योहार हो, और जैसे कि कल जन्माष्टमी है, तो भगवान का भोग लगाने के लिए आप इस नारियल की panjiri को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँ कि आपको ये panjiri की रेसिपी कैसी लगी। इस panjiri को nariyal pag भी बोल सकते हैं क्योंकि हमने इसे नारियल से तैयार करा है। तो यहाँ इसके पीसेस निकाल लेते हैं एक प्लेट में और चलते हैं भगवान का भोग लगाने के लिए। आइए उससे पहले मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि ये कितनी परफेक्ट panjiri बनकर तैयार हुई है। तो है ना एकदम आसान सी और अमेजिंग सी रेसिपी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
आज की थर्ड रेसिपी।
आइए आज हम बनाते हैं कान्हा जी के भोग के लिए gondkipanjiri। ये रेसिपी मैंने अपनी सासू माँ से सीखी है और हमारे यहाँ जन्माष्टमी के दिन gondkipanjiri ज़रूर बनाई जाती है। इस panjiri के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे गोंद। ये खाने वाला गोंद होता है और ये panjiri में ज़रूर डालेंगे। तो यहाँ मैंने लिया है 100 ग्राम गोंद। इस गोंद को पहले हम थोड़ा सा सूखा भून लेंगे। आप चाहें तो इसे 10-15 मिनट के लिए धूप में भी रख सकते हैं। देखिए ये हल्का हल्का फूलने लगा है। इसमें अब हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच देसी घी। देसी घी डालने से ये गोंद एकदम फूल जाएगा और हमने इसे सीधे घी में इसलिए नहीं डाला ताकि ये अंदर से कच्चा ना रह जाए। तो सूखा भूनने के बाद हम इसे घी में भून लेंगे और आप देखेंगे ये गोंद अच्छे से फूल रहा है। इसको जल्दी जल्दी से चला लेते हैं वरना ये जल जाएगा। देखिए गोंद अच्छे से भुन गया है। इसको एक बर्तन में अलग निकाल लेते हैं।
और ये जो बचा हुआ घी है, इसी घी में हम अपना अगला इंग्रेडिएंट फ्राई करेंगे। तो यहाँ मैंने 100 ग्राम बादाम लिए हैं। यहाँ हम सभी चीज़ों को इसलिए भून रहे हैं ताकि वो अच्छे से ग्राइंड हो सके। तो देखिए, बादाम भी बहुत जल्दी भुन जाते हैं तो आप इसे लगातार चलाते रहिए, वरना ये जल जाएँगी। देखिए, भुन गए हैं और इन्हें भी हम उसी बर्तन में निकाल लेते हैं। बादाम की वजह से घी का कलर भी चेंज हो गया है और इसी घी में अब हम भूनेंगे खरबूजे की गिरी। हमें घी को बार बार चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, उसी घी में हमारे सारे ड्राई फ्रूट भुन जाएँगे। ये देखिए उछल रहे थे, इसलिए मैंने दो मिनट के लिए इन्हें ढक दिया है ताकि इनकी छींटें मेरे ऊपर ना आए। चलिए इसी के साथ इसमें ऐड कर लेते हैं कसा हुआ गोला। ये नॉर्मल गोला है और इसे आप बारीक या मोटा कैसे भी घिस लीजिए। तो देखिए इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से भून लेंगे थोड़ा सा ब्राउन होने तक। बस याद रहे कि ये जले नहीं। चलिए ये भुन गए हैं, इन्हें भी हम उसी बर्तन में अलग कर लेते हैं। सभी चीज़ें हम एक ही बर्तन में अलग करते रहेंगे। चलिए अब एक और चीज़ भूनते हैं जो मेरे यहाँ panjiri में ज़रूर डाली जाती है। तो इसके लिए यहाँ पे हम ले लेते हैं एक चम्मच घी और इसमें ऐड करेंगे हम आधा चम्मच अजवाइन और एक चम्मच जीरा। मेरी सासू माँ जन्माष्टमी के दिन गोंद की panjiri अजवाइन और जीरा डालकर ही बनाती हैं और इसी panjiri का भोग लगाया जाता है। तो चलिए जीरा और अजवाइन भी भुन गया है, इसे भी हम अलग कर लेते हैं और फिर से इसी बर्तन को लेते हैं और इसमें ऐड करेंगे हम दो कप भरकर मखाने। किसी भी ड्राई फ्रूट को हमें तोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इन्हें बाद में हल्का सा पीस लेंगे। इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच घी और इसको भून लेंगे। इन मखानों को हम तब तक भूनेंगे जब तक ये हाथ से तोड़ने पर टूटे ना। देखिए, मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ और ये आसानी से टूट पा रहे हैं। इसका मतलब मखाने हमारे अच्छे से भुन गए हैं। चलिए इसको भी अब अलग कर लेते हैं। तो देखिए, यहाँ हमारे सारे ड्राई फ्रूट भुन गए हैं और अब बनाते हैं हम चाशनी। तो उसके लिए हम यहाँ लेंगे दो कटोरी चीनी। क्योंकि हमें इसके लिए थोड़ी गाढ़ी चाशनी बनानी है तो हम इसमें पानी का कम यूज़ करेंगे। इसमें हम सिर्फ आधा कप ही पानी डालेंगे और उसके बाद इसको चला लेंगे ताकि ये चाशनी बनकर जल्दी से तैयार हो जाए। चलिए, जब तक चाशनी बन रही है तब तक हम इन सभी ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा दरदरा सा पीस लेते हैं। बिल्कुल बारीक पाउडर इनका हमें नहीं बनाना है क्योंकि panjiri में जब थोड़े मोटे-मोटे पीसेज आते हैं तो वो खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। तो चलिए थोड़ा-थोड़ा कर कर इनको मिक्सी के जार में डाल लेते हैं और बस एक बार इनको चर्न कर लेते हैं। आप देखिए, मैंने इनको बिल्कुल बारीक नहीं करा है, ये थोड़े-थोड़े से मोटे हैं।
तो इसी तरीके से देखिए मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स को चर्न कर लिया है। इसको साइड रख देते हैं और यहाँ लेते हैं हम एक थाली जिसमें हम panjiri को जमाएंगे। इस पे हल्का सा घी लगा लेते हैं और इसको ग्रीस कर लेते हैं। यहाँ मैं इस मिक्सचर में थोड़ी सी काली मिर्च भी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि panjiri एकदम मीठी होती है तो काली मिर्च उसके टेस्ट को थोड़ा सा बैलेंस कर देती है। इधर देखिए चाशनी भी हमारी तैयार हो रही है और चीनी अच्छे से घुल गई है। एक बार चला लेते हैं और अब टेस्ट कर लेते हैं कि चाशनी तैयार है या नहीं। तो आप हल्का सा करछी पे चाशनी ले लीजिए और हाथों की सहायता से इसे देख लीजिए। आप देख पा रहे होंगे कि एक तार की चाशनी बनकर तैयार है। इस तरीके से एक तार बनना चाहिए। अगर आप इस तरीके से नहीं देखना चाहते तो एक बाउल में थोड़ा सा पानी लीजिए और उसमें चाशनी की एक दो ड्रॉप डाल दीजिए। देखिए डालते ही ये ड्रॉप्स जम गई हैं। इसका मतलब कि ये चाशनी बिल्कुल तैयार है panjiri जमाने के लिए। अगर चाशनी इस तरीके से नहीं होगी तो panjiri अच्छे से सेट नहीं होगी। चलिए चाशनी तैयार है और अब इसमें हम पिसे हुए ड्राई फ्रूट्स को मिला लेते हैं। ड्राई फ्रूट्स को चाशनी में अच्छे से मिक्स कर लें ताकि panjiri अच्छे से जम सके। अगर इसमें चाशनी नहीं लगेगी तो panjiri भी अच्छे से सेट नहीं होगी। मिक्स करने के बाद हमें इसे बिल्कुल भी ऐसे नहीं छोड़ना है, फटाफट इसे जमा लेना है वरना ये panjiri ख़राब हो जाएगी। तो देखिए थाली पर हमने घी पहले ही लगा लिया था इसीलिए, और अब इसमें इस panjiri को जमाने के लिए पलट लेते हैं और अब करछी की सहायता से इस मिक्सचर को प्रेस कर देंगे। आप चाहें तो इसे कटोरी से भी कर सकते हैं। एक फ्लैट तले वाली कटोरी लीजिए और उस पर हल्का सा घी लगाकर इस तरीके से इसे प्रेस कर लीजिए। इससे जब आप panjiri के पीसेस काटेंगे तो वो कहीं से मोटे या कहीं से पतले नहीं होंगे, एकदम इक्वल panjiri कटेगी। इस थाली को हम आधे घंटे के लिए रख देते हैं और आधे घंटे बाद देखिए ये पीसेस काटने के लिए एकदम तैयार है। तो आराम से आप किसी भी शेप के इसके पीसेस कट कर सकते हैं। यहाँ मैं स्क्वायर पीसेस कट कर रही हूँ और आप देखेंगे कितनी आसानी से ये पीसेस कट हो पा रहे हैं। मैं आपको निकाल के भी दिखाती हूँ कि ये एकदम परफेक्ट panjiri जमकर तैयार हुई है। वैसे आप सभी और किस-किस तरीके की panjiri बनाते हैं भगवान का भोग लगाने के लिए, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चलिए मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ कि ये panjiri एकदम परफेक्ट जमी है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको प्लेट में लगा लेते हैं और चलते हैं भगवान का भोग लगाने के लिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप मुझे मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं with the same ID food junction by Neha.
चलिए बनाते हैं अपनी फोर्थ रेसिपी।
तो आज की ये जो रेसिपी है ये मैंने अपनी सासू माँ से सीखी है।
कि हम उस मावे की burfi को और कैसे स्वादिष्ट बना सकते हैं। वैसे तो अगर बनाने का मन है आपका तो आप बाज़ार से भी मावा लाकर बना सकते हैं, पर आज की रेसिपी मैं बनाऊंगी मावे की burfi से, जो मेरे यहाँ आई हुई थी और वो किसी यूज़ में नहीं आ रही थी। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ मैं ले रही हूँ एक किलो लौकी, जिसे मैंने अच्छे से धोकर घिस लिया है। और अब हम इसमें से थोड़ी सी लौकी उठाएंगे और दोनों हाथों के बीच में रखकर उसे अच्छे से प्रेस करेंगे ताकि इसमें जो भी एक्सेस वाटर है वो रिमूव हो जाए और इसको एक पैन में इकट्ठा करते रहेंगे। तो चलिए मैं सारी लौकी अच्छे से निचोड़ लेती हूँ। अब हम इस पैन की गैस को ऑन करेंगे और हमारी इस लौकी को अच्छे से भून लेंगे ताकि इसमें जो भी पानी है वो सारा सोक हो जाए। हमें लौकी को तब तक भूनना है जब तक इसमें सारा पानी ख़त्म ना हो जाए। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। आप इसी तरह प्रेस कर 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 लौकी को भूनिए, इससे सारा पानी जल जाएगा और लौकी ड्राई हो जाएगी। देखिए लौकी का सारा पानी सूख गया है और अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। और अब हम लेंगे मावे की burfi. ये burfi पीसेस में थी तो मैंने इसे हाथ से तोड़ लिया है और अब हम इसे भी कढ़ाई में डालकर अच्छे से भून लेंगे। ये जो मावे की burfi होती है इसका मावा ज़्यादा भुना हुआ नहीं होता है, तो इसे हम पहले अच्छे से भूनेंगे, जिसकी वजह से ये थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होगा। तो हम इसे भूनना शुरू करते हैं। देखिए आप इस तरीके से भूनिएगा तो इससे बहुत अच्छा मावा भुनता है। जैसे जैसे आप इसे चलाते जाएंगे ये थोड़ा पतला होता चला जाएगा और कढ़ाई पे चिपकने लगेगा। देखिए मावा पतला होने लगा है, पर हमें इसे लगातार चलाते रहना है ताकि जो हमारा मावा है वो कढ़ाई पर चिपके ना और बिल्कुल एक सार भुने। मावा चलाते हुए 10 से 15 मिनट हो गए हैं और देखिए मावा फिर से सिमटने लगा है और अब इसका कलर भी चेंज होने लगा है। जितनी मेहनत आप इसे भूनने में लगाएंगी उतनी ही अच्छी आपकी burfi तैयार होगी। तो देखिए मावा भुन गया है और अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी चीनी। मैं थोड़े हल्के मीठे का बना रही हूँ, आप चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं।
और अब हम इसे भी आपस में अच्छे से मिक्स कर देंगे। बस आपको इसे लगातार चलाते रहना है। अगर आपने इसे चलाना बंद कर दिया तो हमारा मावा जो है वो नीचे से लाल होने लगेगा। और अब हम इसमें डालेंगे तीन छोटी इलायची, जो कि इसको बहुत अच्छी खुशबू देंगी। सब चीज़ें आपस में मिक्स हो गई हैं। अब हम इसमें डालेंगे अपनी भुनी हुई लौकी। वापस से लौकी डालने के बाद आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है, ताकि हमारा मावा और लौकी आपस में मिल जाएँ। तो आप इसे लगातार ऐसे खड़े करची से घोटिएगा, इससे बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएँगे आपस में। और जैसे जैसे आप इसे भूनते जाएँगे वैसे वैसे ये सिमटना शुरू हो जाएँगी और कढ़ाई छोड़ना शुरू कर देंगी। जब ये चीज़ें कढ़ाई छोड़ना शुरू कर दें तो समझ जाइए कि आपकी burfi तैयार है। देखिए इसका कितना अच्छा कलर आया है। और अब बारी है इसे जमाने की। तो हम एक थाली लेंगे और उस पर थोड़ा सा घी लगा लेंगे ताकि जब हम इस पे burfi जमाएँ तो burfi थाली पर चिपके नहीं। अब इस थाली में हम अपने इस मिक्सचर को पलट देते हैं और इसे प्रेस कर कर इसे एकसार कर देते हैं। अब इसको हम डेकोरेट करेंगे थोड़े से बादाम लगाकर। और अब आप एक फ्लैट कटोरी लीजिए जिसका जो बेस होता है वो फ्लैट हो और उसको हल्का सा घी से ग्रीस कर लीजिए और अपनी burfi पर इसे धीरे-धीरे प्रेस करिए। इससे सारी चीज़ें आपस में सेट हो जाएँगी और अब हम इसे दो घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। देखिए दो घंटे हो गए हैं और हमारी ये burfi अच्छे से जम गई है और अब हम इसके पीसेस कट कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो उन्हें लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। देखिए कितनी आसानी से ये कट पा रही है और मैं एक पीस आपको निकाल कर भी दिखाती हूँ कि ये कितने अच्छे से जमी है। नेक्स्ट टाइम आपके यहाँ भी मावे की burfi आए और वो यूज़ में ना आए तो बिल्कुल परेशान मत होइएगा। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। देखिए अब हम इसका एक पीस तोड़ के देखते हैं। देखिए कितनी परफेक्ट burfi जमी है, लग रही है ना एकदम बाजार जैसी।
तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.